साथियों, आप सब कैसे हो? उम्मीद करती हूँ आप सभी रब्बे काबा की अमान में होंगे। तो आज एक मुख्तसर बात यूरोप की, उसके बाद जानते हैं कैसे गजा पर हमले इजराइल के लिए आर्थिक नकबा साबित हो रही है। अमेरिका और इजराइल के इराक पर बमबारी करने से पहले यूरोप में लगभग ज़ीरो इराकी शरणार्थी थे। संयुक्त राज्य अमेरिका के लीबिया पर बमबारी करने से पहले यूरोप में ज़ीरो लीबियाई शरणार्थी थे। इससे पहले कि इजराइल ने फिलिस्तीन पर बमबारी और जातीय सफाया शुरू किया, यूरोप में फिलिस्तीन से शरणार्थियों की तादाद भी ज़ीरो ही थी। इजराइल और अमेरिका के सीरिया में आतंकवादी गिरोहों को हथियार बंद करने और सीरिया पर बमबारी करने से पहले यूरोप में ज़ीरो सीरियाई शरणार्थी थे। अमेरिका, सऊदी अरब और इजराइल के यमन पर बमबारी करने से पहले यूरोप में ज़ीरो यमनी शरणार्थी थे। तो यहाँ से जो सवाल मुझे परेशान करता है वह है, यूरोप में माइग्रेशन की वजह कौन है? कमेंट करके ज़रूर बताएं। अब जानते हैं इजरायली के लिए इकोनॉमिक नकबा कैसे साबित हो रही फिलिस्तीन से जंग। द फाइनेंशियल टाइम्स के मुताबिक इजराइल ने डिफेंस खर्च को बढ़ावा देने के लिए 60 अरब डॉलर का कर्ज जुटाने और टैक्स बढ़ाने की योजना बनाई है। मतलब खुद का पैसा अमेरिका से भीख और उधारी में मिला अरबों डॉलर खत्म हो गया, इसलिए अब 60 अरब डॉलर भीख बाहर देशों से लेगा और टैक्स बढ़ाकर जनता से भी पैसा वसूल करेगा। इसके साथ ही इजराइल की नेतन्याहू सरकार ने सरकारी नियुक्तियों पर रोक लगाई है, क्योंकि अब सरकारी नौकरों को पेमेंट के लिए खजाने खाली है। सरकारी नौकरियों पर रोक और टैक्सेस बढ़ाने के बाद डिफेंस खर्च के लिए अच्छी खासी रकम जमा की जा सकती है। ह-मास के साथ इजराइल के चार महीने से ज्यादा वक्त के जद्दोजहद ने इकोनॉमी यानी अर्थव्यवस्था पर गहरा असर डाला है, जो 2023 की आखिरी तिमाही में सालाना बेसिस लगभग 20 फीसद सिकुड़ गई है और जनवरी फरवरी को इसमें जोड़ा जाए तो 35 फीसद इजरायली इकोनॉमी जमीन में धंस गई है। यह झटका तब लगा जब सरकार ने तीन लाख रिजर्विस्ट जुटाए, देश के नॉर्थ और साउथ में हजारों लोग विस्थापित बेघर हुए, जिसकी वजह से उपभोक्ता खर्च यानी कंज्यूमर एक्सपेंडिचर में गिरावट आई। इसके साथ ही लगभग 25 फीसद इजरायली रिच पीपल देश छोड़कर चले गए, जिसकी वजह से इकोनॉमी पर बहुत गहरा असर।
حسبي الله ونعم الوكيل. ايش هذا؟ ايش هذا؟ ايش فيه؟ والله دمار يا عمي دمار. جوز اختي صار له 15 سنة يحوش للشقة. من وين يحوشوا؟ من وين يجيبوا هالقد
असर पड़ा। अगर इजराइल को लगता है कि वे दिवालिया हो रहे हैं तो बस तब तक इंतजार करें जब तक दुनिया में इजराइल के खिलाफ सभी फिलिस्तीनी मुकदमे दायर नहीं हो जाते। मार्च आ रहा है और इजराइल को बेहद फिक्रमंद होना चाहिए। गौरतलब हो कि यह युद्ध इजराइल को उनकी सोच से ज्यादा नुकसान पहुंचा चुका है। असल में अगर हमास को यह एहसास हो कि उनकी सहन शक्ति यानी टॉलरेंस उनकी कैपेसिटी से सीधा नुकसान पहुंचाएगा, तो वे इसे जारी रखेंगे। इजराइल इससे कभी उबर नहीं पाएगा। हमने पिछले एक वीडियो में बताया था कि अगले 20 साल तक गज़ा पर हमलों की सज़ा भुगतेगा इजराइल। तो मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसी ही खास जानकारी के साथ। तब तक के लिए फ़ी अमानिल्लाह। आप देख रहे हैं सोशल डेमोक्रेटिक न्यूज़ SD24।